Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम मेथास और जेजे की लव स्टोरी देखेंगे। तो जेजे एक फिजियोथेरेपिस्ट है और मेथास एक बिजनेस टाइकून है और जेजे के दोस्त पलावन की वजह से जेजे की मुलाकात मेथास से होता है, क्योंकि मेथास ऑप के रेस्टोरेंट को तोड़कर वहां पर एक कॉन्डो का प्रोजेक्ट स्टार्ट करना चाहता था, पर ऑप रेस्टोरेंट बेचना नहीं चाहता था, इसीलिए पलावन पैसों के बदले ऑप का रेस्टोरेंट मेथास को दिलवाने वाला था। और मेथास से ये सब बात करने के लिए पलावन जेजे को अपने साथ लेकर जाता है, पर मेथास का एरोगेंट बिहेवियर और बात बात पर पैसों का घमंड दिखाना जेजे को पसंद नहीं आता, इसलिए उसका मेथास के साथ आर्गुमेंट हो जाता है। ऊपर से मेथास का सभी की तरफ एटीट्यूड वाला बिहेवियर देखकर जेजे को लगता है कि मेथास उसके भोले भाले दोस्त का फायदा उठाना चाहता है, इसलिए जेजे जितनी बार मेथास से मिलता है उतनी बार मेथास से झगड़ा करता है, क्योंकि जेजे मेथास से प्लावन का प्रोटेक्ट करना चाहता था और आखिरकार वो पलावन के लिए मेथास से एक अच्छा खासा अमाउंट लेने में कामयाब हो जाता है आपके रेस्टोरेंट के बदले। तो इस वजह से मेथास और जेजे के बीच का रिश्ता लगभग एनिमी जैसा बन जाता है। पर जेजे के हॉस्पिटल से उसे मेथास के लिए फिजिकल थेरेपिस्ट के तौर पर भेज दिया जाता है। पहले तो जेजे को अपने पेशेंट के बारे में पता नहीं था, पर जब वो पेशेंट के घर पहुंचता है तो वो देखता है कि ये मेथास है जिसके घुटने पर चोट लगा हुआ है और इसीलिए उसे एक फिजियोथेरेपिस्ट की ज़रूरत है। तो जैसे कि मेथास का रेगुलर डॉक्टर तभी क्लिनिक में नहीं था, इसीलिए क्लिनिक वालों ने जेजे को भेज दिया था। पर मेथास को पहले तो इस बात से ही प्रॉब्लम होने लगता है क्योंकि उसे अपना पुराना फिजियोथेरेपिस्ट ही चाहिए था। ऊपर से वो जेजे से ये भी कहता है कि वो ऐसे भी किसी से भी ट्रीटमेंट नहीं करवाता। अब मेथास की इन सब बातों को सुनकर जेजे को गुस्सा तो बहुत आता है, पर जैसे कि उसका काम है इसीलिए वो चुपचाप मेथास की सारी बातें सुनता है और उससे कहता है कि मेथास को एक बार उससे ट्रीटमेंट करवा लेना चाहिए क्योंकि बैडमिंटन खेलते हुए उसके नी में चोट लग जाता है। पर फिर भी मेथास जेजे से ट्रीटमेंट लेने को राजी नहीं होता, इसीलिए जेजे मेथास को डांट कर जबरदस्ती उठकर ट्रीटमेंट करता है और मेथास को हॉस्पिटल में एडमिट भी कर देता है। पर फिर भी अपने एटीट्यूड के चलते मेथास जेजे को thank you भी नहीं बोल पाया, उल्टा वो उसको दो चार बातें सुना देता है, जिससे जेजे को गुस्सा आ जाता है और वो भी मेथास को कुछ बातें सुना देता है। पर पीसोम के कहने पर जेजे मेथास से माफ़ी मांगने जाता है एक फूलों का बुके लेकर, जैसे कि मेथास पीसोम के क्लिनिक का वीआईपी कस्टमर है और ऊपर से वो अभी इंजर्ड है। पर जब जेजे मेथास के कैबिन में जाता है तो वो मेथास को अपने लोगों के ऊपर चिल्लाते हुए देखता है, जिससे जेजे को गुस्सा आ जाता है और वो फिर से मेथास को बहुत सारे बातें सुनाकर चला आता है, क्योंकि जेजे को लगता है कि मेथास अपने पैसों के घमंड में सभी के साथ बुरा बिहेव करता है। पर फिर भी मेथास जेजे को ही अपना फिजियोथेरेपिस्ट अपॉइंट करता है और पीसोम से ये बात जानकर जेजे बहुत ही डिसअपॉइंट होता है क्योंकि वो नहीं जाना चाहता था। पर आखिर में वो मेथास के पास जाने के लिए राजी हो जाता है और मेथास का ट्रीटमेंट करता है।
और इसी दौरान दोनों के दिल में एक दूसरे के लिए फीलिंग्स डेवलप होने लगते हैं। ऊपर से जेजे भी मेथास का कुछ अलग ख्याल रखता है, जिसको देखकर मेथास जेजे से इसकी वजह पूछता है। तो जेजे मेथास से कहता है कि वो दिल से मेथास की हेल्प करना चाहता है और ये भी चाहता है कि मेथास हर वक्त ऐसे सभी के साथ गुस्सा करना छोड़ दे। तभी मेथास जेजे का हाथ पकड़कर उसको अपने पास लाकर कहता है, मुझे लगता है तुम मुझसे नफरत करते हो, पर फिर भी मैं जितनी बार तुमसे मिलता हूँ उतनी बार मेरा दिल अनकंट्रोलेबली धड़कने लगता है। तो अगर ये मेरे गुस्से की वजह से नहीं है तो इसकी वजह क्या है? पर जेजे मेथास की इस बात को इग्नोर कर देता है और मेथास से कहता है अगर उसका जेजे के साथ रहना है तो उसे शांत रहना पड़ेगा और अपने ट्रीटमेंट पर फोकस करना होगा ताकि वो जल्दी से ठीक हो जाए। इस पर मेथास कहता है कि वो पहले वो जल्दी से ठीक होना चाहता था, पर अब वो ऐसा नहीं चाहता। इसीलिए मेथास जेजे को उसका बहुत दिनों तक ख्याल रखने को कहता है, जिसको सुनकर जेजे को गुस्सा आ जाता है। पर फिर भी वो मेथास का बहुत ही अच्छे से ख्याल रखता है, यहाँ तक कि अपने जॉब के प्रोटोकॉल के खिलाफ जाकर भी वो मेथास का ख्याल रखता है। पर मेथास के पूछने पर भी जेजे इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए राजी नहीं होता कि वो मेथास की तरफ सॉफ्ट फील करता है। पर फिर भी वो मेथास के लिए ब्रेकफास्ट बनाता है, जिसको देखकर मेथास जेजे से पूछता है कि उसने इतना अच्छा खाना कैसे बनाना आता है। तो जेजे कहता है कि उसे अपने दोस्त प्लावन का ख्याल रखना पड़ता है, जिस वजह से उसे सभी काम करना आता है। तब जेजे की बात सुनकर शायद मेथास थोड़ा सा जेलस फील करता है और जेजे से पूछता है कि कहीं तुम्हारे दिल में अपने दोस्त के लिए कोई फीलिंग्स तो नहीं है, जिसको सुनकर जेजे इस बात के लिए साफ इनकार कर देता है। इससे मेथास बहुत ही खुश होता है और जेजे से कहता है कि अगर तुम्हारा फ्रेंड मुझे दिए हुए वादे के फुलफिल कर देगा तो मैं तुम्हारे लिए एक फिजिकल थेरेपी क्लिनिक ओपन कर दूंगा। पर जेजे मेथास की इस बात को राजी नहीं होता और मेथास से कहता है वो अपने पैसे अपने पास रख सकता है, जेजे को ऐसे किसी ऑफर की कोई ज़रूरत नहीं है। जेजे की बात सुनकर मेथास उससे कहता है कि सभी को पैसे की ज़रूरत होता है, देखते हैं तुम कब तक इसे इग्नोर कर सकते हो। पर जेजे मेथास की इस बात को इग्नोर कर देता है। तो ये सब करते करते शाम हो जाता है, पर जेजे तभी भी मेथास के घर पे ही था और वो मेथास को नहाने में मदद करना चाहता था। पर यहाँ पर एक गड़बड़ हो जाता है क्योंकि नहाते वक्त मेथास फ्लोर पे गिर जाता है। तो उसका आवाज़ सुनकर जेजे उसे हेल्प करने जाता है। तो तब भी मेथास नेकेड था और मेथास को फ्लोर से उठाते वक्त जेजे भी उसके ऊपर गिर जाता है, जिससे दोनों ही बहुत ऑकवर्ड फील करते हैं। तभी प्लावन और मेथास का एक हाउस स्टाफ आकर उन दोनों को ऐसे देख लेता है, जिससे दोनों और ज़्यादा शाय फील करते हैं।
और plawanoab जेजे को इस बात को लेकर टीज भी करता है। फिर जेजे कहता है कि वो बस मेथास के लिए पिटी फील करता है क्योंकि बचपन में ही उसके मॉम डैड गुजर चुके हैं और तब से वो अकेला सब कुछ हैंडल कर रहा है, इसलिए मेथास इतना रूड हो गया है। तो जेजे की बात सुनकर plawanoab कहता है कि ये पिटी फीलिंग ही आगे चलकर प्यार वाले फीलिंग में बदल जाएगा। ऐसी ही बातें करते हुए दोनों घर चले जाते हैं। तो अगले दिन जेजे फिर से मेथास के घर पे आता है और उसे चलने की प्रैक्टिस करते हुए देखता है, पर इससे मेथास को बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा था। तो जेजे मेथास को ज़बरदस्ती पेन किलर खिला देता है और मेथास से कहता है कि जैसे कि आज उसका पैरों में दर्द है तो आज जेजे उसको कोई थेरेपी नहीं देगा। जेजे की बात सुनकर मेथास जेजे को पैसे देता है उसके ट्रैवलिंग एक्सपेंस के लिए, क्योंकि उस दिन जेजे का कोई काम नहीं हुआ। पर जेजे मेथास के पैसे उसी को लौटा देता है और गुस्से से मेथास से कहता है कि अगर उसका हर वक्त ऐसे अपने पैसे फेंकना है तो वो अपने लिए किसी और फिजियोथेरेपिस्ट को ढूंढ सकता है। इतना कहकर जेजे मेथास के घर से चला जाता है और जेजे को ऐसे जाते हुए देखकर मेथास को गुस्सा आ जाता है और वो जेजे को इंडिकेट करके कहता है कि सभी को पैसे चाहिए होता है तो तुम्हें भी चाहिए होगा, देखते हैं कब तक तुम ऐसा रह सकते हो। पर इस बार जेजे को सच में ही गुस्सा आ जाता है और वो मेथास को ट्रीटमेंट देने के लिए राज़ी नहीं होता और ना ही वो मेथास की कोई बात सुनने को राज़ी होता है। इसलिए मेथास वो क्लिनिक ही खरीद लेता है जिस पर जेजे काम करता है। तो ये सब देखकर मेथास को और ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो जॉब छोड़कर जाना चाहता है। तो जेजे को ऐसे जाते हुए देखकर मेथास उसको रोकने की कोशिश करता है और जेजे से पूछता है कि क्यों वो ऐसा कर रहा है। मेथास तो बस जेजे को अपने पास रखना चाहता है, इसलिए उसने ऐसा किया है। इस पर जेजे कहता है कि अगर मेथास को किसी को अपने पास रखना है तो उसे इसके लिए अपने दिल का यूज़ करना चाहिए, ना कि हर वक्त अपने पैसों का दम दिखाना चाहिए। क्यों, क्या तुम्हारे पास इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है? पर तुम कितना भी कोशिश कर लो, तुम मुझे पैसों से नहीं खरीद सकते। इतना कहकर जेजे मेथास का हाथ छुड़ाकर चला जाता है। पर मेथास भी इतनी जल्दी हार मानने को तैयार नहीं था, इसलिए वो अगले दिन जेजे के घर पहुंच जाता है उसे मनाने के लिए, जिसको देखकर जेजे मेथास से पूछता है कि वो यहाँ पर क्या करने आया है, क्योंकि वो जेजे का अपना घर था तो मेथास उसे खरीद नहीं सकता था। तो जेजे की बात सुनकर मेथास कहता है कि वो जेजे को काम के लिए वापस लेने आया है या जेजे बस मेथास के लिए ही फिजियोथेरेपिस्ट का काम करना चाहता है, इसलिए ऐसा कर रहा है। पर जेजे को मेथास की इन सब बातों पर कोई इंटरेस्ट नहीं था, इसलिए वो मेथास को छोड़कर ही जाने वाला था। पर मेथास जेजे के पीछे जाना चाहता है, जिससे उसे फिर से चोट लग जाता है। तो जेजे मेथास को ध्यान से पकड़कर घर के अंदर लेकर जाता है और बातों ही बातों में जेजे मेथास से कहता है कि उसे हॉरर मूवी देखना बहुत पसंद है। तो जेजे की बात सुनकर मेथास जेजे को अपने साथ मूवी जाने के लिए इन्वाइट करता है और उसे ड्रेसअप होने के लिए कहता है। पर तभी मेथास को भी वॉशरूम जाना था, तो वो जेजे को उसकी मदद करने को कहता है, जो कि जेजे नहीं करना चाहता था, पर आखिर में उसे वो करना ही पड़ता है।
जिसके बाद मेथास जेजे को मूवी थिएटर लेकर जाता है, जिसको उसने पूरा ही बुक कर लिया था जेजे के साथ मूवी देखने के लिए। तो यहाँ पर दोनों एक दूसरे के साथ बहुत एंजॉय करते हैं। इसके बाद अगले दिन जेजे फिर से मेथास के घर जाता है उसके फिजियोथेरेपिस्ट के लिए, पर इस बार जेजे मेथास के साथ थोड़ा सा रफली बिहेव करता है, जिसको देखकर मेथास क्यूट फेस बनाकर जेजे से पूछता है, तुम पहले तो मेरे साथ ऐसे बिहेव नहीं करते थे, तो अब तुम ऐसे क्यों कर रहे हो? पर जेजे मेथास की इन सब बातों को इग्नोर कर देता है और उसका एक्सरसाइज स्टार्ट करता है। पर इस बार मेथास जेजे की तरफ बड़े प्यार से देख रहा था, जिसको देखकर जेजे बहुत ही ज़्यादा शाय फील करता है। पर यहाँ पर भी मेथास को थोड़ा सा चोट लग जाता है, तो जेजे मेथास को उसका दर्द कम करने में मदद करता है। इसी दौरान दोनों एक दूसरे के बहुत ही ज़्यादा करीब आ जाते हैं और मेथास जेजे को किस करने के लिए उसकी तरफ आगे बढ़ता है, पर जेजे अपना फेस हटा लेता है, जिस वजह से मेथास जेजे को किस नहीं कर पाता। पर इससे मेथास थोड़ा सा गुस्सा हो जाता है और वो मेथास से कहता है, मैं ऐसे किसी के लिए फिजियोथेरेपिस्ट का काम नहीं कर सकता जो मेरे साथ ऐसे मजाक करता है। इस पर मेथास कहता है कि वो जेजे के साथ मजाक नहीं कर रहा है, पर जेजे के लिए ये सब एंड्योर करना आसान नहीं था, इसलिए वो जल्दी से मेथास के घर से जाना चाहता था, ये कहकर कि उसका तबीयत ठीक नहीं लग रहा है। पर मेथास जेजे को रोककर अपने हाथों से उसका टेम्परेचर चेक करता है और बहुत ही प्यार से जेजे से बात करता है, जिसको टॉलरेट करना जेजे के हार्ट के लिए पॉसिबल नहीं था, इसलिए वो मेथास का हाथ छुड़ाकर जल्दी से वहाँ से भाग जाता है। पर मेथास कहाँ इतनी जल्दी जेजे को छोड़ने वाला था, इसलिए वो अगले दिन फिर से जेजे से मिलने क्लिनिक पर पहुंच जाता है और जेजे से कहता है, मुझसे बचकर भागना तुम्हारे लिए इतना आसान नहीं है। पर फिर भी जेजे मेथास के साथ रहने के लिए राजी नहीं होता। पर फिर भी अगले दिन मेथास जेजे को फिर से मूवी जाने का ऑफर करता है, पर जेजे इस बार राजी नहीं होता और वो मेथास से कहता है कि अगर तुम मेरे साथ खेलने की कोशिश कर रहे हो तो वो मत करो, मैं तुम्हारे जाल में फंसने वाला नहीं हूँ। तो जेजे की बात सुनकर मेथास जेजे का हाथ पकड़कर उससे कहता है कि वो कोई मजाक नहीं कर रहा है, वो सच में ही जेजे को पसंद करता है। पर मेथास की बात सुनकर भी जेजे को मेथास की बातों पर भरोसा नहीं होता, इसलिए वो मेथास से कहता है कि अगर तुम्हारे पास इतना हिम्मत है कि तुम आपके रेस्टोरेंट के प्लेस को जो कॉन्डो का प्रोजेक्ट बनाना चाहते हो वो कैंसिल कर दोगे तो मैं तुम्हारा ये प्यार का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लूँगा। ये कहकर जेजे वहाँ से चला जाता है और मेथास उसे रोक भी नहीं पाता। इधर प्लावन मेथास को उस रेस्टोरेंट का पेपर लाकर दे देता है, पर उसे बहुत ही तकलीफ हो रहा था क्योंकि प्लावन अब ओप से प्यार करने लगा था, पर इन सब के चलते ओप से उसका रिश्ता टूट चुका था। तो अपने दोस्त को ऐसे देखकर जेजे को बहुत ही तकलीफ होता है, इसलिए वो फिर से मेथास को बहुत सारे बातें सुनाता है और मेथास से कहता है कि वो मेथास के बातों से बहुत ही डिसअपॉइंट हुआ है क्योंकि मेथास ने फिर से किसी को इमोशन के ऊपर पैसों को रखा, इसलिए जेजे मेथास को अलविदा कहकर वहाँ से चला जाता है। और मेथास को ये समझ में आ जाता है कि उसने कितनी बड़ी गलती कर दिया है, इसलिए वो आपके रेस्टोरेंट को प्लावन को लौटा देता है।
और जेजे को कहे मुताबिक किसी और जगह पर मॉल का प्रोजेक्ट स्टार्ट करता है, जिसको देखकर जेजे बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और मेथास का लव प्रपोजल भी एक्सेप्ट कर लेता है। और जब मेथास जेजे को रात को उसके घर छोड़ने जाता है तो वो भी जेजे के साथ उसके घर पे ही रहना चाहता है और जेजे के साथ romance करना चाहता है। तो मेथास को ऐसे अपने पास देखकर जेजे की दिल की धड़कनें तेज़ हो जाता है। तो तभी जेजे मेथास से पूछता है कि क्या वो जेजे को लेकर सीरियस है, जिसके आंसर के तौर पर मेथास जेजे से कहता है कि वो जेजे के लिए इतना ज़्यादा सीरियस है कि वो जेजे के लिए अपना घर, पैसा सब कुछ छोड़ सकता है। तो मेथास की ये बात सुनकर जेजे बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और दोनों यहाँ पर एक दूसरे को किस करते हैं और romance भी करते हैं। इसके अलावा मेथास ने जेजे को शादी के लिए प्रपोज भी किया था और उसे एक डायमंड रिंग भी पहनाया था, क्योंकि जेजे ने मेथास की शादी का प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया था। और इसी के साथ साथ मेथास और जेजे का लव स्टोरी भी कंप्लीट हो जाता है। ओके गाइज, आज के वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए BLS love story के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।